ओम शनिश्चराय नमः। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, दोस्तों गंगा जल की सौगंध खाकर कहता हूं, यह विचित्र घटना आपकी जिंदगी में होकर रहेगी, सावधान हो जाइए। अगले तीन दिनों के अंदर तीन चीजों से आपको हाथ धोना पड़ेगा। साथ ही आपका अपना ही आपको बहुत बड़ा धोखा देने वाला है। दोस्तों अगर समय रहते सावधान नहीं हुए तो बहुत बड़ा दुखों का पहाड़ आपके सर पर टूट पड़ेगा। दोस्तों अगले तीन दिनों में शनि की उल्टी चाल आपकी जिंदगी को हिला के रखने वाली है। दोस्तों क्योंकि आपके ऊपर पिछले कई दिनों से शनिदेव मेहरबान चल रहे थे, लेकिन अचानक से ही शनि की उल्टी चाल आपके जीवन को प्रभावित करने वाली है, जिससे आपका व्यापार हो या आपकी नौकरी या फिर आपका स्वास्थ्य या फिर आपका शादीशुदा जीवन या फिर आपका घरेलू जीवन, हर जगह दोस्तों आपको परेशानियां झेलनी पड़ सकती है। और अगर आपने सावधानी नहीं रखी तो दोस्तों आपकी पूरी जिंदगी के लिए आपको बहुत बड़ा सबक मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी हमारी कुछ लापरवाही हमारी पूरी जिंदगी को बर्बाद कर देती है। दोस्तों और अब हो भी यही रहा है। दोस्तों दुर्घटना के भी योग बन रहे हैं, साथ ही दोस्तों घर परिवार में भी लड़ाई झगड़े के योग बन रहे हैं, आपके स्वास्थ्य में भी बड़ी दिक्कत परेशानियों के योग बने हुए हैं। ऐसे में शनि को दोस्तों आपको अपने पक्ष में करना बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ ही अगले तीन दिनों में सितारों ने भी साफ साफ संकेत दे दिए हैं कि आपको थोड़ी सावधानी रखना बहुत जरूरी है। अब इस वीडियो में मेरे साथ आप आखिरी तक बने रहे ताकि मैं आपको अच्छे से समझाऊं कि आने वाले तीन दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, क्या सावधानी आपको बरतनी पड़ेगी। साथ ही दोस्तों आपको किन चीजों में ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, सारी जानकारी दूंगा। आपका राशिफल भी आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है और क्या नहीं। बस आपको मेरे साथ शुरू से लेकर आखिर तक बने रहना पड़ेगा, तभी जाकर आपको सब कुछ अच्छे से समझ आएगा दोस्तों, वरना कुछ अच्छे से समझ नहीं आने वाला है। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आज से पहले आपकी जिंदगी में छोटी छोटी काफी सारी परेशानियां आ रही थीं। दोस्तों फिर चाहे शादीशुदा जिंदगी की हो, व्यापार की हो, नौकरी की हो, घर परिवार की हो या फिर दुश्मनों की हो दोस्तों। लेकिन जब शनि उल्टी चाल चलते हैं दोस्तों, तो ये जो छोटी छोटी परेशानियां हैं ना, विकराल रूप ले लेती है, बड़ा रूप धारण कर लेती है दोस्तों, जिससे इंसान की जिंदगी में उसके चारों खाने चित्त हो जाता है, वह उसको चारों दिशाओं में कहीं भी मार्ग नजर नहीं आता है। उसके सर पर इतना तनाव हावी हो जाता है कि दोस्तों फिर वह कुछ सोच तक नहीं पाता है। इंसान अपने दिमाग में इतना तनाव लेने लगता है कि वह अपनी खुद की जिंदगी खराब कर देता है। वह बहुत ज्यादा क्रोध करता है, झगड़ा करता है, चीजों को तोड़ता फोड़ता है।
कभी कभी अपने परिवार वालों से झगड़ा करेगा, कभी किसी को मारेगा, बच्चों को मारेगा, अपनी पत्नी को मारेगा। दोस्तों, बहुत खतरनाक स्थितियां हो जाती है और यह स्थितियां आपके साथ ना हो, इसीलिए आज यह वीडियो बनाई जा रही है। दोस्तों, मुझे पता है दोस्तों कि आज से पहले भी आप काफी चीजों से परेशान थे, चाहे वह व्यापार हो या नौकरियां, चाहे स्वास्थ्य या घर परिवार की। लेकिन दोस्तों, चीजों को आप सही कैसे करें, सारी जानकारी दूंगा। बस आपको मेरे साथ शुरुआत से लेकर आखिर तक बने रहना पड़ेगा, तभी जाकर आपको सब कुछ अच्छे से समझ आएगा। अब दोस्तों, मैं आपको मैं बताना चाहता हूं कि ये जो आने वाले तीन दिन है, इसमें आपको तीन बड़ी सावधानियां रखनी है, क्योंकि तीन बड़ी चीजों से आपको हाथ धोना पड़ सकता है। क्या जानकारी है, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए कृपया करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें। आज की वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो कृपया करके अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दे और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्ची श्रद्धा से जय श्री महाकाल, जय शनिदेव जरूर लिखें। शनिदेव की खूब कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहेगी। देखिए दोस्तों, बड़ी मेहनत लगती है ये वीडियो बनाने में, तो कृपया करके अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दे और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्ची श्रद्धा से जय शनिदेव तो आपको लिखना ही है। और अगर आपकी जिंदगी में कोई परेशानी चल रही है तो दोस्तों अभी के अभी हमें लिखकर बता दें, हम आप लोगों को जरूर आपकी समस्या का समाधान बताएंगे। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि अगले तीन दिनों में आपकी जिंदगी में क्या बड़ा बवाल मचने वाला है और साथ ही आपको क्या सावधानी रखना पड़ेगी। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि इन तीन दिनों में आपको तीन बड़ी चीजों से हाथ धोना पड़ेगा, क्योंकि यह जो शनि की उल्टी चाल है सीधा सीधा आपकी जिंदगी को प्रभावित कर रही है और शनि की उल्टी चाल हमें सताती है या हमें प्रभावित करती है। तो दोस्तों, हमारी जो कीमती चीजें होती हैं, सबसे पहले वह हमसे दूर जाना शुरू कर देती है। जैसे कि कोई रिश्ता हो गया, मान लीजिए आपको को आपका पति सबसे ज्यादा प्रिय है या फिर आपकी वह आपके माता पिता से ज्यादा प्रिय है, तो हम यह नहीं कह रहे हैं कि वह आपसे दूर जाएंगे, लेकिन कभी-कभी हमारे व्यवहार में इतना परिवर्तन आ जाता है, हम इतने झगड़े करने लग जाते हैं घर में, जिससे हमारे जो कीमती रिश्ते होते हैं वह भी हमसे दूर चले जाते हैं। दोस्तों, आप गुस्से में कुछ ऐसी हरकतें कर देंगे जिससे आपके अपनों का दिल टूट सकता है। दोस्तों, आपका अपना आपसे रिश्ता भी तोड़ सकता है। देखिए, गुस्सा चंद मिनट का आता है, लेकिन अपने साथ दोस्तों बहुत कुछ बर्बाद करके चला जाता है और जिंदगी भर का सबक दे देता है। तो इस समय गुस्सा थोड़ा ज्यादा आएगा आपको, और गुस्से में आप दोस्तों अपने अपनों को भी नहीं बख्शेंगे, उनको भी कुछ भी अनाप शनाप बोल सकते हैं। दोस्तों, तो कृपया करके गुस्से पर काबू रखना बहुत जरूरी है। चाहे धरती आसमान एक हो जाए, लेकिन गुस्से पर काबू करिएगा, क्योंकि जिंदगी में आपके कुछ ऐसी घटनाएं घटेगी, कुछ ऐसी चीजें होगी जिससे आपको चिड़चिड़ापन महसूस होगा।
आप जो करना चाहेंगे आप वह कर नहीं पाएंगे। आप जो सोचेंगे कि मैं यह कर लूं तो मैं वह नहीं कर पाऊंगा। दोस्तों आपके साथ ऐसा होगा। साथ ही आपको जो नापसंद चीजें होंगी आपके साथ वह होने लगेगा। मान लीजिए आपको करेला पसंद नहीं है तो आपके घर में करेले की सब्जी बनेगी। आप मान लीजिए आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है तो वह व्यक्ति आपके नजदीक ही रहेगा। जो आपको नापसंद होगा वह चीज आपके साथ होने लगेगी। और फिर दोस्तों गुस्सा तो बढ़ना स्वाभाविक सी बात है, तो कृपया करके एक उपाय बता रहा हूं, छोटा सा, आप वह तुरंत कर लेना, आपको दोस्तों काफी मदद मिलेगी। कुत्ते को दोस्तों आपको बिस्कुट खिलाना। जी हां दोस्तों, कुत्ते को बिस्कुट खिलाना है। आपको जहां भी कुत्ता दिख जाए आपको बिस्कुट खिला देना है और शनिदेव का नाम लेकर बिस्कुट खिला दें, शनिदेव की कृपा बरसेगी। जो शनि उल्टी चाल से आपको पीड़ा देंगे वह कम होने लगेगी। तो कृपया करके यह कार्य कर लीजिएगा। देखिए जैसे ही यह वीडियो आप खत्म करेंगे आप तुरंत कुत्ते को बिस्कुट खिला दीजिएगा। आप जितना हो सके एक पैकेट, दो पैकेट, दस आर ट्वेंटी के जरूर खिलाइए दोस्तों। और यह नहीं कि केवल आज खिला दे, आप हर सप्ताह खिलाइए, शनिवार के दिन खिलाइए अपनी श्रद्धा के अनुसार, लेकिन खिलाएंगे तो बहुत फायदा होगा दोस्तों। जिन व्यक्तियों को शनि पीड़ा देता है, जिन व्यक्तियों के ऊपर शनि की दोस्तों साढ़े साती होती है, जिनकी कुंडली में भी शनि का दोष होता है, हम उनको बस यही चीज बोलते हैं कि जितना हो सके कुत्तों की सेवा करें। कोई बीमार कुत्ता भी दिख जाए तो उसका इलाज करवा दे, कोई भूखा कुत्ता दिख जाए तो उसको रोटी, बिस्कुट, दूध जो भी हो सके। कुत्ते के बच्चे दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। अगर कोई कुत्ते का बच्चा दिख जाए तो उसको भी आप दूध पिला सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर कोई मान लीजिए अगर कोई गर्भवती कुतिया है, अगर कोई गर्भवती कुतिया है तो दोस्तों आप उसको भी गुड़ हो गया या फिर चने हो गए या फिर बिस्कुट हो गए, दूध हो गए, कुछ ना कुछ अवश्य खिलाइए। इससे बहुत पुण्य, बहुत बहुत पुण्य मिलता है दोस्तों। तो यह कार्य अवश्य करिएगा। अब दोस्तों आगे की जानकारी मैं दे रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनिए, इसे छोड़ने की गलती मत करिएगा, क्योंकि आपने बहुत ही दुख सहा है, बहुत ही दर्द सहा है। और आपको बता दें, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप अपने दुखों को, अपने दिल में छुपे दर्द को किसी के साथ भी साझा नहीं कर पाते हैं। जी हां दोस्तों, किसी को भी अपने मन में चल रही बातों को बता नहीं पाते हैं। यूं कहें तो आपके आसपास कोई ऐसा है ही नहीं जो आपके दुखों को सुन सके, जिसे आप अपना समझ के उन्हें सब कुछ बता सके। आपने पिछले समय में जिसे भी अपना माना है उनसे बहुत बड़ा धोखा खाया है। जी हां दोस्तों, जिन्हें आपने अपना सब कुछ समझ बैठे थे वही आपको कुछ भी नहीं समझे थे। कुछ ऐसी स्थिति आपके जीवन में आई थी जिसके वजह से आपका लोगों से भरोसा ही उठ गया था।
आप किसी को चाहते हुए भी अपने दिल की बातों को नहीं बता सकते हैं। तो ऐसे में ईश्वर आपके दुखों को ही कम करने के लिए, आपके जीवन में चल रही परेशानियों को बताने के लिए, अपने दिल में छुपे दर्द और बोझ को हल्का करने के लिए इस स्त्री को आपके पास भेजेंगे। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको जानकारी चलिए बता दें, यह स्त्री सिर्फ महिला के साथ साथ पुरुष के भी जीवन में आएंगी। जी हां दोस्तों, दोनों ही लोगों के जीवन में इस स्त्री का सामना होगा। जी हां दोस्तों, यह सिर्फ पुरुषों के लिए नहीं है बल्कि महिलाओं के लिए भी यह बातें बताई जा रही हैं। इसलिए आपको बता दें, यह स्त्री आपके जीवन को बेरंग से रंगीन करने वाली है। जैसे ही स्त्री के कदम आपके जीवन में पड़ेंगे दोस्तों, आपके जीवन में ऐसे ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, ऐसी ऐसी खुशियां आपको मिलेंगी, ऐसे ऐसे आपको घटनाएं देखने को मिलेंगे जो आपको अपने ही आंखों पर विश्वास नहीं होंगे। दोस्तों, आपका मन इस समय जिस भी बात को लेकर बहुत ही परेशान है, आपके मन में बहुत बड़ा तूफान यदि उठा हुआ है तो उस तूफान को यह स्त्री शांत कर देगी। जी हां दोस्तों, आखिर कौन है यह स्त्री और आप इन्हें कैसे पहचान सक सकते हैं, अब हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी तक हमने जाना यह स्त्री आपके जीवन में क्या प्रभाव डालेगी। अब हम बात करेंगे कि इसे आपको पहचानना कैसे है और इसका नाम क्या होने वाला है और यह किस जगह पर मिलेगी। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी प्रभु श्री राम व संकट मोचन हनुमान जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को प्यारा सा एक लाइक जरूर कर दें। साथ ही आप अपने सच्चे मन हृदय भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री राम संकट मोचन हनुमान जी की जय हो जरूर लिखिए दोस्तों। प्रभु श्री राम और संकट मोचन हनुमान जी के आशीर्वाद से आपकी सभी मनोकामना पूरी होंगी। आपके और आपके पारिवारिक जीवन में जो भी समस्याएं हैं उन समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। तो आप जरूर लिखिए। दोस्त, तो आप सभी को बता दें, यह स्त्री जो है वे उन लोगों का भी असली चेहरा सामने लाएगी जो अपनों के बीच में बैठे हुए आस्तीन के सांप बनके। जी हां दोस्तों, सबके चेहरे से झूठा मक टाइम भी आएगा। जो जो लोग आपसे जलते हैं अब वे तो और भी जल जाएंगे। तो दोस्तों, उस स्त्री का नाम बता दें आपको, जिसे जानकर आप पहचान जाएंगे कि यही वह स्त्री है जो आपके भाग्य को उदय करेगी। तो दोस्तों, उसका नाम जो शुरू होगा वे है ए एस पी आर। जी हां दोस्तों, यह चार अक्षर से शुरू होने वाली स्त्री ही आपके जीवन में आएगी और आपके जीवन को पूरी तरह से बदल देगी। लेकिन लेकिन आपको जानी के लिए बता दें कि आप अपने दुखों को अपने दिल में तो छुपा लेते हैं, कोई समझ भी नहीं पाता कि आपके दिल में कितने बड़े दुख छुपे हैं, लेकिन आप खुशियों को नहीं छुपा पाते हैं। तो आप इसके बारे में कहीं पर ढंडोरा मत पीटेगा।
जब तक यह स्त्री आपके जीवन में न आ जाए। जी हां दोस्तों, यह स्त्री जब आपके जीवन में आएगी तो लोग खुद ही आपको देखकर जल जाएंगे। जी हां दोस्तों, अब हम जानते हैं कि यह स्त्री आपको कहां पर मिलेगी, कैसे मिलेगी, तो आपको बता दें, इस दौरान यानी आने वाले आज से लेकर आने वाले पांच से छह दिनों के अंदर आपको किसी रास्तों में मिल सकती है, या आप कहीं घूमने फिरने जाएंगे तो वहां पर इनसे आपकी दोस्ती यारी हो सकती है, आप आकर्षित हो सकते हैं। यदि आप पुरुष हैं तो और महिला है तो आपसे यह दोस्ती कर सकती है। अचानक कहीं ना कहीं से इनकी भेंट मुलाकात आपसे हो सकती है, या हो सकता है कि आपके पास इस नाम की स्त्री पहले से ही हो। जी हां दोस्तों, आपके आसपास हो, जिन्हें शायद आप अब ध्यान देंगे तो आप उनमें अच्छाइयां यदि ढूंढेंगे तो जरूर आप देखेंगे कि उनके जैसा शांत और सरल स्वभाव का व्यक्ति आपके पास कोई नहीं है। यदि आप उन्हें समझेंगे तो आप उन्हें अपना पाएंगे। जी हां दोस्तों, ऐसी स्त्री को आपको इस समय बिल्कुल भी नहीं खोना है। ऐसी स्त्री आपके जीवन में है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है, नहीं है तो अब आपके जीवन में इस नाम की स्त्री आने वाली है जो आपके भाग्य को उदय कर देगी, आपकी जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देगी। अब आप अपने जीवन में कभी दुखी नहीं रहेंगे। यदि आपके दिल में कोई बातें भी चलेंगी तो आप इनसे खुलकर बातचीत कर सकेंगे। अब आपके दिल में चल रहे बोझ भी कम हो पाएंगे। जी हां दोस्तों, अब यह फिर चाहे आप महिला हो या पुरुष हो, आप सभी के जीवन में इस नाम की स्त्री का आगमन होने वाला है। जी हां दोस्तों, आने वाले पांच से छह दिनों के अंदर यह स्त्री आपको किसी भी जगह पर मिल जाएगी। आपके घर के बाहर भी मिल सकती है या आप धार्मिक स्थल पर जाएंगे तो वहां पर भी मिल सकती है। कोई रुका हुआ काम पूरा होने वाला है। व्यापार कर रहे जातकों की बात की जाए तो यह समय आपके लिए बेहद उत्तम रहने वाला है, क्योंकि आपकी कुछ व्यापारिक योजनाएं सफल होती हुई नजर आ रही हैं, जिसके वजह से आप अपने व्यवसाय में और भी ज्यादा आत्मविश्वास होंगे। आप अपने व्यवसाय में और भी मेहनत और लग्न से पूरा ध्यान देते हुए काम करेंगे, जिनमें आपको बहुत ही अच्छे परिणाम भी प्राप्त होंगे। आप अपने आप को ऊर्जावान महसूस करेंगे। लेकिन दोस्तों, आपको एक बहुत बड़ी सावधानी मैं यहां बताना चाहूंगा। पैसों के मामलों में आपके दोस्तों बहुत सतर्क रहना होगा, बहुत सावधान रहना होगा। धन का आना जाना लगा रहेगा, पैसा आता जाता रहेगा, लेकिन आपको निवेश करते समय सोच समझकर अपने निर्णय लेने होंगे। किसी के बहकावे में आकर या फिर किसी के खाने में आकर आप कहीं पर भी निवेश करने की गलती ना करें, क्योंकि दोस्तों आप लोगों की बातों पर बहुत जल्द विश्वास कर लेते हैं, आप लोगों की बातों पर बहुत जल्द भरोसा कर लेते हैं और लोग आप किसी अच्छाई का कई बार गलत लाभ भी उठा लेते हैं। तो आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान इन दोनों रखना होगा। दोस्तों, आपके लिए समय बड़ा ही शुभ परिणाम लेकर आया है। यदि आपका कहीं पर धन फंस गया था, अटका हुआ था, तो अब आपका रुका हुआ धन आपको वापस मिलेगा, जिसकी वजह से आपका मन बहुत ही प्रसन्न रहेगा।
यह जो समय है, इस समय में अपने स्वभाव में आपको चिड़चिड़ापन नहीं दिखाना होगा, नहीं तो आपके परिवार के सदस्य आपसे दुखी हो सकें। दोस्तों, आपका यह जो समय है वह आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। पिछले समय के किए गए खर्चे से आपका यह जो समय है, इनमें आपका बजट गड़बड़ हो रहा है। आपको अपने खर्चे पर लगाम लगाने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह समय अच्छा रहेगा। आलस्य आपके ऊपर छाया रहेगा। दोस्तों, आप अपने नींद का एक सही समय बनाएं और आप पूरा अपना नींद को ले नहीं तो इसे आपको स्वास्थ्य में समस्याएं नजर आ सकती हैं। वहीं प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आपका यह जो समय है वे आपके मन मुताबिक रहने वाला है। आप अपने लव पार्टनर से जो चाहते हैं वैसा कुछ आपको मिल सकता है। दोस्तों, यदि आप किसी से प्रेम करते हैं और अब तक आपने अपने मन की बातें नहीं बताई हैं तो दोस्तों, आप जिन पर जान छिड़क हैं तो आज साहस के उन्हें अपने दिल की बातों को बता दें, क्योंकि यह रिश्ता हो सकता है कि स्वयं स्वर्ग से बनाया गया है। अगर आप बोल नहीं पा रहे हैं, आपको घबराहट हो रही है या आपके अंदर हिम्मत नहीं आ रही है, तो आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए भी बता सकते हैं या किसी मित्र के द्वारा भी कोई सूचना उन्हें दे सकते हैं। दोस्तों, इस दौरान प्रेम जीवन में कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। जी हां दोस्तों, इस दौरान आपका लव पार्टनर आपका ध्यान अपनी तरफ खींचने में कामयाब रहेगा। आप उनकी तरफ अपने आप खींचे जाएंगे। दोस्तों, इस दौरान आप अपने दिल की बातों को अपने लव पार्टनर के साथ बांटेंगे और आप पूरी तरह से निश्चिंत भी रहेंगे। दोस्तों, यदि आपके प्रेम जीवन में कोई भी समस्या है तो अब वह समस्या ज्यादा दिन तक आपको परेशान नहीं कर पाएगी। जो भी गलत फहमियां हैं आपके जीवन में, उन्हें अपने प्यार के बीच तो ना ही आने दे तो बेहतर है। इस दौरान यदि किसी व्यक्ति के साथ आपकी नई नई दोस्ती हुई है तो अब वह दोस्ती अच्छे संबंधों में बदलेगी। हो सकता है कि आने वाले समय में आप उनसे विवाह भी करें। दोस्तों, यह जो समय है वे आपके लिए काफी शानदार रहेगा। दोस्तों, ऐसे में यदि आप अपने लव पार्टनर से भेंट मुलाकात करने की योजना बनाए हैं तो दोस्तों आपको बता दें, इस दौरान आप अपने पार्टनर को प्यार की निशानी देने से पीछे ना हटे। आप उन्हें कोई बढ़िया सा तोहफा या कुछ खास करने की कोशिश कर सकते हैं। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि आपको अपने गुस्से पर विशेष रूप से काबू करना होगा। अब जितना अपने क्रोध पर काबू करेंगे, जितना अपने गुस्से पर काबू करेंगे, आप जीवन में उतना आगे बढ़ेंगे, उतनी तरक्की हासिल करेंगे। आपका गुस्सा ही दोस्तों इन दोनों आपका सबसे बड़ा शत्रु, आपका सबसे बड़ा दुश्मन बनने वाला है। लेकिन वे आपका बाल भी बांका अब नहीं कर सकेंगे, क्योंकि स्वयं शनिदेव की कृपा अब आपके ऊपर बन रही है। साथ ही मित्रों, पैसों के मामले में दिन बहुत अच्छा रहेगा।
इस दिन पैसों की चर्चा आपके जीवन में बढ़ सकती है। अलग अलग जगह से धन प्राप्ति के आस बन रहे हैं। आपने किसी को उधर दिया था तो वह पैसा भी मिलेगा। आप कहीं निवेश कर रहे थे तो वहां से भी लाभ मिलेगा। साथ ही साथ दफ्तर में भी आपके वेतन में बढ़ोतरी पर विचार हो सकता है, यानी कि दोस्तों अलग अलग स्थान से धन प्राप्त होगा। ऐसे में आपकी आर्थिक स्थिति इस दिन काफी सुधरता हुई नजर आ रही है, क्योंकि बहुत समय से जीवन में पैसों की समस्याएं बहुत चल रही थी, जिन लेकर आप बहुत चिंतित थे, बहुत परेशान थे, लेकिन अब ये सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलने वाला है। एक बात दोस्तों गुरुदेव की आप याद रखिएगा कि आज की कमाई भविष्य की दोस्तों आपके बहुत कम आएगी। जी हां दोस्तों, आज आप जो काम रहे हैं, यदि आपने उसे बचा लिया तो भविष्य में यह कमाई आपकी बहुत काम आएगी। इसीलिए उस पैसे को थोड़ा बहुत बचाना भी सीख जाइए। स्वास्थ्य के नजरिया से इस दिन आपको ज्यादा जोखिम नहीं उठाना है। स्वास्थ्य में यदि कोई छोटी मोटी दिक्कत, कोई छोटी मोटी परेशानी भी होती है तो समय रहते आपको तो उसका इलाज करवा लेना है। स्वास्थ्य के मामले में दोस्तों आप कोई भी रिस्क मत लीजिएगा, कोई भी जोखिम मत उठाइए, अन्यथा आगे चल करके परेशानियां बाढ़ सकती है। परिवार वालों के साथ दोस्तों समय हंसी खुशी में बीतेगा, समय अच्छा बीतेगा। यदि आपके मन में कोई बड़ा है, यदि आपके मन में कोई चिंता है, कोई परेशानी है, तो आपको अपनों के साथ बैठ करके बात अवश्य करनी चाहिए। जी हां दोस्तों, मन में किसी भी प्रकार का कोई भी डर है, किसी भी प्रकार की कोई भी चिंता, कोई भी परेशानी है, तो शांति से बैठ करके यदि आप अपनों के साथ बात करेंगे, यदि आप अपनों के साथ समय बिताएंगे, तो आपको अपने सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। आपकी सारी चिंता, आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो आपको हम बस यही सलाह देना चाहेंगे कि आप अपनों से कोई बात ना छुपाई। वही दोस्तों, वैवाहिक जीवन आपका काफी अच्छा रहेगा। पति पत्नी के बीच समय काफी अच्छा भी इतनी वाला है। यदि आप दोनों के बीच किसी बात को लेकर विवाद चल रहा था, किसी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा चल रहे थे, तो सारे विवाद भी दूर होने वाले हैं। लेकिन जो लोग सरकारी नौकरी ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, वो जरा ध्यान से सुनिए। देखिए, हमने छह से सात दिन पहले वीडियो में बताया था कि बहुत अच्छा समय आएगा, बहुत अच्छा वक्त आएगा। जब आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करेंगे तो आपके जीवन में बहुत बड़ी खुशखबर आ सकती है। तो वह समय आ चुका है। आने वाले अगले सात से दस दिनों का समय आपके जीवन में काफी सकारात्मक समय है। आपके ग्रह से काफी अच्छे परिणाम निकलने वाले हैं। ऐसे में दोस्तों, तो यदि बहुत समय से आप सरकारी नौकरी के लिए भटक रहे हैं, सरकारी नौकरी ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, तो आपको इन दिनों कामयाबी जरूर मिलेगी, अच्छे परिणाम अवश्य मिलेंगे, आपकी मेहनत रंग लाएगी। तो आप भी दोस्तों यदि नौकरी के लिए भटक रहे हैं, नौकरी के लिए परेशान चल रहे हैं, तो अब आपका समय आ चुका है। वहीं दोस्तों, आपको बता दें, यह जो सात से दस दिनों का समय है, बेरोजगार जातकों के लिए एक से बढ़कर एक मौके लेकर आने वाला है। जी हां दोस्तों, आपको किसी अच्छी कंपनी से जब के लिए, नौकरी के लिए बुलावा ए सकता है, इंटरव्यू के लिए बुलावा ए सकता है। तो ध्यान रहे कि जिंदगी आपको जो मौके दे रही है, आपको जिंदगी जो अवसर दे रही है, इनको इन अवसरों तो आप अपने हाथों से ना गवाएं। आपको सारे मौके दोनों हाथों से लपक लेने हैं, क्योंकि फिर अगला मौका मिले ना मिले, कब मिले कैसे मिले, ये कोई नहीं जानता। इसीलिए जो बेरोजगार है उन्हें रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन आपको मौके लेने पड़ेंगे। वहीं दोस्तों, आपको बता दें, व्यापार में और दफ्तर में आपको ज्यादा रिस्क लेकर, ज्यादा जोखिम उठाकर कोई कम नहीं करना है। देखिए, कई बार दफ्तर में हम अपनी मनमानी लगाते हैं, हम सोचते हैं कि यह कम ऐसे करना या का काम ऐसे करना, तो इससे आपकी मुश्किलें बढ़ सकती है। आपको अपनी मनमानी, अपनी अक्ल, अपना दिमाग ज्यादा नहीं लगाना है। जो कम सौंपा गया है बस उसे निपटा दीजिए। और रोज साझेदारी में यदि आपने कोई व्यापार शुरू किया है या आपका कोई व्यवसाय या फिर कोई कारोबार साझेदारी में चल रहा है, तो वहां दोस्तों आपको कोई नुकसान उठाना आपको उठाना पड़ सकता है। लेकिन दोस्तों यह बात ध्यान रखिएगा, उतार चढ़ाव जीवन का हिस्सा है। आज नुकसान हुआ है तो कल फायदा जरूर होगा। वहीं आज आप किसी नई संपत्ति को खरीदने का विचार कर सकते हैं। बहुत समय से दोस्तों आप यदि खुद के घर का मकान या फिर कोई दुकान लेना चाहते थे तो आज आपकी योजनाएं आगे बढ़ेगी और उसमें आप कामयाब होते हुए भी नजर आ रही हैं। साथ ही साथ दोस्तों, व्यापार में विशेषज्ञों की सलाह आपके बहुत कम आएगी। यदि कारोबार बहुत समय से ठप पड़ा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, तो कुछ विशेषज्ञों से आप सलाह मांग सकते हैं, लेकिन किसी के सामने भी अपनी पर्सनल, अपनी गुप्त बातें करने से पहले उसे व्यक्ति के बारे में अच्छे से जान लीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, पैसों के चलते घर परिवार में बहसबाजी हो सकती है, छोटा मोटा भाव खड़ा हो सकता है। पैसों के मामले में दोस्तों पहले से ही आप बहुत ज्यादा परेशान हैं। ऐसे में परिवार में आर्थिक खर्च बने वाले हैं और पैसों की कमी के चलते कुछ स्थितियां तनावपूर्ण रहेगी, कुछ स्थितियां बिगड़ सकती है। थोड़ी सी गर्मी का माहौल परिवार में हो सकता है। ऐसे में आपको यह ध्यान रखना है कि हर बात पर दोस्तों चिल्ला चोट करना, गली गलौज करना, अपशब्दों का उपयोग करना जरूरी नहीं है। इससे आपके रिश्ते, वो आपकी स्थिति सुधारने की जगह और भी ज्यादा बिगड़ सकती है। कोई धन संबंधित मदद।